कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi से आज तीसरे दिन भी ED की पूछताछ जारी है। इसी बीच ED दफ्तर के बाहर कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं का प्रदर्शन तेज हो गया है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने विरोध प्रदर्शन करते हुए टायरों में आग लगा दी, तो वहीं बड़ी संख्या में कार्यकर्ता नारेबाजी करते हुए सड़क पर धरने पर बैठ गए हैं। वहीं नेताओं और पुलिस के बीच झड़प की खबरें भी सामने आई हैं। इस बीच सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने Rahul Gandhi का समर्थन किया है, तो क्या कहा है अखिलेश ने, आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi आज भी ED के सवालों का जवाब देने के लिए पेश हुए हैं। अब तक Rahul Gandhi से ED 20 घंटे की पूछताछ कर चुकी है। तीसरे दौर की इस पूछताछ को लेकर अब देश की सियासत भी गर्मा गई है। सपा प्रमुख Akhilesh Yadav ने ED को लेकर बीजेपी पर निशाना साधा है और Rahul Gandhi का बचाव किया है। अखिलेश ने कहा कि हम राजनीति करने वाले लोग हैं, इनको परीक्षा देनी पड़ती है। जैसे दसवीं और बारहवीं की परीक्षा होती है, उसी तरह ED भी एक है। Akhilesh Yadav ने कहा कि ED का मतलब अब Examination in Democracy बन गया है। उन्होंने बुधवार को ट्वीट कर कहा कि ED का मतलब अब Examination in Democracy बन गया है। राजनीति में विपक्ष को ये परीक्षा पास करनी होती है। जब सरकार स्वयं फेल हो जाती है तो वो इस परीक्षा की घोषणा करती है। जिनकी तैयारी अच्छी होती है वो ना तो लिखा पढ़ी की परीक्षा से डरते हैं, ना मौखिक से, और कभी डरना भी नहीं चाहिए। वहीं Nupur Sharma के मामले पर अखिलेश ने कहा कि बीजेपी अगर कहती है कि हम संविधान और कानून के साथ हैं तो कानून के तहत अपने कार्यकर्ताओं पर कार्रवाई क्यों नहीं कर रहे हैं। बीजेपी को संकल्प लेना चाहिए कि ऐसे प्रवक्ता जो किसी को अपमानित करते हैं, किसी के धर्म के खिलाफ बोलते हैं, उन्हें आजीवन पार्टी से बाहर निकालने का संकल्प लेना चाहिए। दिल्ली में ED की राहुल से पूछताछ जारी है। इस बीच सड़कों पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं का प्रदर्शन तेज हो गया है। कार्यकर्ताओं ने टायरों में आग लगा दी। वहीं बड़ी संख्या में कार्यकर्ता नारेबाजी करते हुए सड़क पर धरने पर बैठ गए हैं। इसी दौरान नेताओं और पुलिस के बीच झड़प की खबरें भी सामने आई। राहुल से ED की पूछताछ का मामला फिलहाल थमता नजर नहीं आ रहा है। ऐसे में सरकार और पुलिस की मुश्किलें और बढ़ सकती हैं। db live ki report.